Welcome back उनकी एक्ट वर्क। कैसे हैं आप सभी? तो मैं जो नया नया electronic का काम करते हैं और crt tv का काम करते हैं बेसिकली, उनके साथ एक प्रॉब्लम हमेशा बनता है क्या कि जो आपकी EHT होती है फ्लाई बैक ट्रांसफार्मर, वो ठीक है या ख़राब है कैसे पता करें। अब चेक करने उन लोग को नहीं आता है तो लोगों को बहुत दिक्कत होता है crt tv को रिपेयर करने में। क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप एक नया EHT ले लीजिए और एक ख़राब EHT ले लीजिए और दोनों का रीडिंग चेक कीजिए multimeter से, दोनों का सेम ही आएगा, नहीं तो अलग दोनों का आएगा। तो फ्रेंड क्योंकि EHT multimeter check नहीं हो सकती है, इसका एक छोटा ट्रिक होता है कि आप पता कैसे कर सकते हैं कि EHT ख़राब है या सही। तो आज की इस वीडियो में मैं उसी ट्रिक को आपके साथ शेयर करूँगा, इसलिए आज की वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और कर रखा है तो थैंक यू सो मच। चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड कभी भी आपकी EHT ऑन नहीं हो पा रही है तो सबसे पहले आपको EHT change नहीं करना है, आपको उसका रीजन चेक करना है कि EHT ख़राब है कि कुछ और ख़राब के बाद आपकी EHT ऑन नहीं हो पा रही है। तो सबसे पहला जो स्टेप होता है, आपको जो EHT ऑन करने के लिए वोल्टेज चाहिए होता है उसको चेक करना होता है कि वो प्रॉपर EHT तक पहुँचा है कि नहीं पहुँचा है। तो कौन सा वोल्टेज होता है, तो मैंने आप यहाँ अगर देखिएगा सब crt tv का किट में यहाँ चार डायोड लगे होते हैं, एक दो तीन चार, इसमें से एक सबसे बड़ा होता है। आप देखिएगा तो तीन छोटे होगा और एक सबसे बड़ा होगा। जो बड़ा होता है डायोड उसमें आता है 110 वोल्ट जो EHT को ऑन करता है। अगर फ्रेंड आपके 110 ही वोल्ट मिसिंग हो गए तो आपकी EHT कैसे ऑन होगी? तो सबसे पहले आपको इसी वोल्टेज को चेक करना है। आपको क्या करना है, multimeter को 1000 या 200 वोल्ट की रेंज में लगाना है और एक प्रोब को जो ब्लैक प्रोब है उसको कहीं भी ग्राउंड कर लेना है। ग्राउंड क्या होता है, जो ये सब आपका मेटल का वायर दिख रहा है, एल्युमिनियम का हीट सिंक, यहाँ कहीं भी आप लगाइए और आपको यहाँ 110 वोल्ट चेक करना है कि यार 110 वोल्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर आपका 110 वोल्ट की जगह 100 वोल्ट आ रहा है, 95 वोल्ट आ रहा है तो आपका गलत है, ऐसा आपका नहीं आना चाहिए। आपका हार्डली 109 या 105 तक आ सकता है। अगर 105 से कम आ रहा है तो आपका जो वोल्टेज है वो कम है। तो आपको क्या करना है उस इस कंडीशन में, आपको इस प्रीसेट को चेंज करके देखना है। ये कभी कभार प्रीसेट खराब हो जाता है जिसकी वजह से आपका वोल्टेज कम आता है। और इन सब इसको चेंज कर दिया और सभी कंपोनेंट को चेक कर लिया कि अब सब कंपोनेंट ठीक है, तब भी वोल्टेज यहाँ कम बना है, जैसे 55 60 वोल्टेज बना है। तो आपको क्या करना है, इस EHT को एक बार निकालना है। जो EHT है इसको निकाल के देखना है, उसके बाद आपको वोल्टेज चेक करना है। और फ्रेंड EHT निकालने के बाद अगर आपका वोल्टेज नॉर्मल हो 110 हो जा रहा है तो आप समझ लीजिए आपकी EHT short है। ये तो फर्स्ट ट्रिक ही हो गया, ठीक। अब एक सेकंड ट्रिक बताता हूँ आपको। एक कंडीशन और पड़ता है EHT के साथ, जो सेकंड ट्रिक मैं बता रहा हूँ कि आपका जो वोल्टेज यहाँ बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करता है, मतलब 110, 105, 90, 50, 60, 40, एकदम ऊपर नीचे ऊपर नीचे बार बार वोल्टेज होते रहता है, बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करता है। तो मैंने उस कंडीशन में भी आप समझिए जो आपकी EHT है वो ख़राब हो चुकी है।
तो फ्रेंड ऐसे ही आप EHT को चेक कर सकते हैं, आप किसी multimeter चेक नहीं कर सकते EHT को। अगर आपका वोल्टेज ये बहुत ज़्यादा डाउन कर दे रहा है, जो इसका एक सौ दस वोल्टेज होता है बहुत ज़्यादा डाउन कर दे रहा है, तो आप समझ जाइए आपकी EHT ख़राब है। तो आप उसमें एक बार EHT change करके देखिए, आपका जो सॉल्यूशन है EHT का, EHT का प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगा। और ज़्यादा फ्लक्चुएट भी कर रहा है वोल्टेज तो भी आपकी EHT ख़राब है। तो मैंने यही दो ट्रिक होता है जिससे आप किसी भी ख़राब EHT को एक या दो सेकंड में पता कर सकते हैं ख़राब है कि नहीं। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो वीडियो पसंद आया प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं इस तरह किसी और वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।